So hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आया एक और नया वीडियो जिसके अंदर आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं 2024 kia sonet जो है उसमें क्या-क्या सारी चीज़ें चेंज हुई है, क्या सारे अपडेट्स हैं, उन्हीं के ऊपर व्लॉग है। मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि अगला व्लॉग हम कौन सा बनाएं सेम टाइम पर। अगर आप लोगों को भी किया कार का एक्सपीरियंस लेना है तो सीधे के सीधे आप Roshan Kia आ सकते हो, जहां पर आपको डिटेल्ड एक्सपीरियंस, क्या ऑफर चल रहे हैं और बाकी सारी स्कीम्स के बारे में पता चल जाएगा। मगर उससे पहले चैनल सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर ही दीजिएगा और आइए शुरू करते हैं 2024 kia sonet के एक्सपीरियंस पे। सो गाइस, पेश करते हैं kia sonet. सबसे पहले शुरू करते हैं चाबी से। कुछ इस प्रकार की आपको चाबी मिलती है। अभी जो लेटेस्ट जनरेशन जितनी भी गाड़ियां आ रही है किया की, उनमें ये वाली की काम में ली जा रही है, जिसके अंदर इस तरफ किया का लोगो आता है और इस तरफ हल्का सा क्रोम यूज्ड है। लॉक अनलॉक, उसके साथ में गाड़ी को इंजन स्टार्ट करना तो उसका बटन हो गया और साथ के अंदर बूट ओपन करना तो उसका बटन। खूबसूरत चाबी। सबसे पहले I guess मुझे कार्निवाल में ये वाली चाबी देखने को मिली थी, उसके बाद में sonet में और अब आपको मतलब सेल्टॉस में और अब आपको sonet में भी ये वाली की मिल रही होती है। और अब शुरू करते हैं गाड़ी से। सो एक काम करते हैं, गाड़ी को अनलॉक और लॉक करके भी दिखा देते हैं। सो जब आप अनलॉक करते हो तो ऊपर की तरफ आपके जो इंडिकेटर्स है वो जलते हैं। हमारे सामने ये वाला जो वेरिएंट है ये GT line variant है। GT line के ऊपर एक्स लाइन और आता है, मगर कभी भी मुझे लॉन्चिंग के अंदर एक्स लाइन नहीं मिला, हरदम GT line variant मिल रहा होता है। अगर आप इस बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो गाड़ी उसके बाद में स्टार्ट भी हो जाती है। हमारे पास इस वक्त जो ये गाड़ी है, इसको पहले मैं लॉक कर दूं। ये हमारे पास में जो सामने की तरफ कार खड़ी है ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है। अब जैसे ही मैंने प्रेस करा, I guess आपको यहाँ से हल्की सी आवाज़ आ रही होगी, तो इस वक्त गाड़ी ऑन हो चुकी है और आपको सिर्फ यहाँ से अनलॉक करना है और जैसे आप अंदर की तरफ देखोगे वैसे आपकी कार ऑन है। यहाँ से हम इसे वापस ऑफ कर देते हैं। सो अब इसका फ़ायदा क्या होता है, राजस्थान जैसी जगह पर जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है वहाँ पर जब आप गाड़ी में एंटर करते हैं उससे पहले ही उसको ऑन कर लेते हैं तो थोड़ी सी चीज़ें आसान हो जाती है। अब शुरू करते हैं फ्रंट से। सबसे पहले किया का बहुत ही खूबसूरत आपको इस प्रकार का लोगो देखने को मिलता है। जितने भी लेटेस्ट वेरिएंट है उन सब में इस तरीके का लोगो आता है। हल्का सा एल्यूमिनियम फिनिश एम्बोज्ड आपका यहाँ पर आपको लोगो देखने को मिलता है। जैसे उसके नीचे की तरफ आप देखेंगे वैसे ही टाइगर नोज वाली बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ ग्रिल देखने को मिलती है। अब क्योंकि टॉप वेरिएंट के अंदर 360 कैमरा आ चुका है, जिसकी वजह से आप लोगों की पार्किंग और ज़्यादा कन्वीनियंट हो चुकी है, तो कैमरा 360 का जो फ्रंट वाला मॉड्यूल है वो यहाँ पर आ रहा होता है। उसके साथ में जब आप इसे डिटेल में देखोगे तो पियानो ब्लैक एलिमेंट के साथ में हल्का सा यहाँ पर ना डार्क ग्रे एलिमेंट यूज्ड है, दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। I am happy कि बहुत ज़्यादा क्रोम का उपयोग यहाँ पर नहीं करा गया है। उसी के साथ में यहाँ पर आप देखोगे तो वही जो पुरानी वाली sonet थी ना, वैसी की वैसी आपको एक ग्रिल देखने को मिलती है। इसमें बहुत ज़्यादा बड़ा बदलाव नहीं देखने को मिलता। नीचे की तरफ जब आप देखेंगे तो यहाँ पर अगेन आपको कुछ इस प्रकार से दिखने वाली फ्रंट ग्रिल मिलती है। अगेन पियानो ब्लैक का बहुत सारा सदुपयोग। नीचे की तरफ जब आप देखेंगे तो हल्का सा एसयूविश लुक देने के लिए आपको यहाँ पर डार्क ग्रे के अंदर जो फ्रंट में स्किड प्लेट है उसका यूज दिखेगा। नीचे से अगर आप देखोगे तो कुछ इस प्रकार का आपको डिजाइन एलिमेंट देखने को मिलता है। अब जिन चीज़ों में चेंज हुआ है वहां से शुरू करते हैं। अब गाइज सबसे पहले तो आ चुकी है बिल्कुल नई खूबसूरत एलईडी हेडलैम्प। सो जो बेस वेरिएंट है, मतलब लो वेरिएंट है, उसके अंदर आपको रिफ्लेक्टर बेस के साथ में हैलोजन लाइट्स मिलेगी। टॉप वेरिएंट के अंदर आपको कुछ इस प्रकार से दिखने वाली रिफ्लेक्टर बेस एलईडी हेडलैम्प मिल रहे होते हैं और उसके साथ में बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर आपको मिलती है एक डीआरएल। कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये वाली जो डीआरएल है इसका लुक आपको कैसा लगा। और अगर मैं दूर से देखता हूँ ना तो मुझे किसी और वेरिएंट की हल्की फुल्की याद दिला रहा होता है, वो भी मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। अब जब आप पास से देखते हो तो इसके अंदर यहाँ पर ना, मैं इस लाइट को ऑफ कर दूं, हल्का सा यहाँ पर आपके पास में ब्लैक एलिमेंट अंदर एड ऑन मिलेगा, उसके साथ बहुत खूबसूरत लाइट। यहाँ पर भी जब आप देखते हो तो आपको थ्री पीस, मतलब एक, दो और तीन अलग अलग थ्री पीस आपको रिफ्लेक्टर लाइट देखने को मिलती है। हम फिर से हमारी लाइट ऑन कर लेते हैं। उसके नीचे की तरफ यहाँ पर आपके पास में पियानो ब्लैक एलिमेंट, दूर से देखने में ये पूरा का पूरा एक सिंगल पीस जैसा फील दे रहा होता है। अब सिर्फ 360 कैमरा ही नहीं आया है, उसके साथ में फ्रंट में आ चुके हैं पार्किंग सेंसर। तो जी हाँ, अब काना गाड़ी हो चुकी है और ज़्यादा आसान पार्क करना, ड्राइव करना। तो यहाँ पर आपको एक पार्किंग सेंसर मिलता है, उसके साथ में यहाँ पे पार्किंग सेंसर मिलता है और ऐसे के ऐसे इस तरफ पार्किंग सेंसर मिल रहे होते हैं। कोने पर यहाँ पर रिकवरी पॉइंट है। अब खूबसूरत बात यह है कि ये जो रिकवरी पॉइंट है इसके साथ ही इस पियानो ब्लैक एलिमेंट को एड ऑन है। तो जब आप यहाँ से देखते हो, यहाँ से पूरी लाइट आई, यहाँ से ये एलिमेंट चलता हुआ नीचे की जो आपकी ग्रिल है इसमें इंटीग्रेट हो जाता है। उसके साथ ही कॉर्नर पे यहाँ पर नीचे की तरफ आपको और लाइट्स मिल रही होती है, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। अब देखिए गाइज, ये बेसिकली फॉग लैंप नहीं है, ये सिर्फ मार्कर लाइट्स कह सकते हो या डीआरएल्स कह सकते हो, पर नीचे की तरफ यहाँ पर आपको बहुत ही खूबसूरत लाइट्स देखने को मिलती है। अब आ जाते हैं हम साइड के अंदर। तो जैसे आप साइड में चलते हैं वैसे ही जो फ्रंट में यहाँ पर आपका प्लास्टिक है, वो प्लास्टिक एलिमेंट एड ऑन होता हुआ कोने के ऊपर जब व्हील आर्चेज हैं इसके ऊपर की तरफ आपको एलिमेंट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा दूर से जब आप देखते हो ना तो आपको गाड़ी थोड़ी बोल्ड लुक में दिख रही होती है, थोड़ा बड़ा बड़ा टायर वैसे वाली फीलिंग। अब इधर की तरफ वापस आएंगे, सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करते हैं। जो बोनट डिजाइन एलिमेंट आपको पुरानी वाली sonet में देखने को मिलता था, आपको अप्रॉक्सीमेटली वैसे का वैसे डिजाइन एलिमेंट यहाँ देखने को मिलता है। साइज एंड शेप में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं करा गया है। तो जो पुराने वाले पार्ट्स हैं, नए वाले पार्ट्स हैं, बहुत सारी चीज़ों की शेयरिंग हो जाएगी। अब जैसे आप यहाँ पर देखते हैं वैसे ही आपको किया का सेंटर में लोगो देखने को मिलेगा। उसके साथ बहुत ही खूबसूरत आपको डायमंड कट अलॉय व्हील मिलेगा। ये वाला जो हमारे सामने वेरिएंट है ये एक्स लाइन नहीं है, सबसे टॉप वेरिएंट एक्स लाइन है। और एक्स लाइन से नीचे की तरफ भी H T K, H T X variant है, जिसके ऊपर कभी अभी अलग से बात करेंगे। मगर अगर टॉप वेरिएंट में लोग लेंगे तो ये वाला वेरिएंट सबसे ज़्यादा खरीद रहे होंगे। तो I thought इसी के ऊपर वीडियो बनाते हैं। और रियलिटी ये है कि वो वाली जो एक्स लाइन वाली गाड़ी है वो वैसे भी हमारे पास में नहीं है। तो चलो बैक टू द कन्वर्सेशन. अब सबसे पहले टायर प्रोफाइल की बात कर लेते हैं। Two one five sixty R sixteen के आपको टायर साइज मिल रही होती है। फ्रंट के अंदर डिस्क रोटर, I guess पीछे भी आपको डिस्क रोटर है। अभी जब वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो वो भी चेक कर लेंगे। फ्रंट के अंदर आपको मैक परफर्सन जो सस्पेंशन है वो मिल रहे होते हैं। अब थोड़ा सा ऊपर आते हैं, कुछ इस प्रकार से दिखने वाले अच्छे बड़े साइज के आपको वाइपर्स मिल जाते हैं और जो फ्लूइड है उसके आपको यहाँ पर पॉइंट्स मिल जाते हैं। अब जब आप यहाँ से देखते हो तो अच्छी खासी बड़ी साइज की आपको विंडशील्ड मिलती है, क्योंकि गाड़ी के अंदर एडास और बाकी बहुत सारे फीचर्स आ चुके हैं। तो इसीलिए जब आप यहाँ पर देखोगे तो आपको अलग से कैमरा देखने को मिलेगा। बहुत सारे नए लोग जो गाड़ी ले रहे होंगे उनको लगेगा कि भाई साहब ये ना डैश कैम वाला कैमरा होगा, पर नहीं भाई साहब, अब लेटेस्ट kia sonet के अंदर आ चुका है एडास और उस एडास का बहुत सारा फ़ायदा उठा रहे होंगे। जब हम इस गाड़ी को चलाएंगे तो अलग से उसके ऊपर डिटेल्ड में बात कर रहे होंगे। अच्छी खासी बड़ी साइज़ के आपको विंडशील्ड, उसके साथ में यहाँ पर आपको मिलता है ऊपर की तरफ पियानो ब्लैक कलर के अंदर जो पिलर है वो, जिसकी वजह से गाड़ी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही होती है। अब जो हमारे सामने वेरिएंट खड़ा है ये डुअल टोन में है, तो आपको दो कलर्स में डुअल टोन मिल रहा होता है। वीडियो के एंडिंग में हम बताएंगे कि कौन-कौन से कलर ऑप्शन है। अब थोड़ा सा पास आ जाते हैं और बाकी चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। सो जैसे ही आप अनलॉक करोगे वैसे ही कोने पर यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा होता है। ड्राइवर साइड बहुत अच्छी साइज़ के बड़े आपको ओ आर वी एम मिल रहे होते हैं और ओ आर वी एम पे इंटीग्रेटेड इंडिकेटर्स, जिसकी वजह से थोड़ा लुक भी एनहेंस हो जाता है। अगेन पियानो ब्लैक एलिमेंट आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा और नीचे की तरफ यहाँ पर मिलेगा आपको 360 कैमरा। अब 360 कैमरा की क्वालिटी कैसी है वो तो थोड़ी देर बाद में जब अंदर बैठेंगे तब उसके ऊपर बात करेंगे। ऊपर की तरफ बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर आपको रूफ रेल्स मिलती है, मगर कोने पर यहाँ लिखा हुआ है कॉशन डू नॉट लोड. तो ये जो रूफ रेल्स है ये फंक्शनल नहीं है, ये सिर्फ लुक्स के हिसाब से कंपनी ने दे रखी है। और ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको मिलता है बहुत ही खूबसूरत डिसेंट साइज की सनरूफ। अंदर से क्या साइज है वो तो अभी थोड़ी देर में बात करेंगे। और उसके साथ में यहाँ मिलता है शार्क फिन एंटीना। तो जितनी भी लुक्स परफॉर्मेंस टेक्नोलॉजी की बात करें वो सारी की सारी कंपनी ने एक साथ इंटीग्रेट कर दी है। अब सबसे पहले जब आप यहाँ देखोगे तो एक क्रोम लाइन, पूरी गाड़ी में बहुत कम क्रोम है, यहाँ से क्रोम लाइन चलती हुई पीछे यहाँ तक जारी होती है। बहुत ज़्यादा आपको गाड़ी में शोशा वाला क्रोम नहीं देखने को मिलेगा।
अब आते हैं नीचे की तरफ, तो जो रनिंग बोर्ड है इस रनिंग बोर्ड के ऊपर की तरफ यहाँ पर बहुत खूबसूरत ग्रे कलर की लाइंस आपको देखने को मिलती है। सो नीचे की तरफ यहाँ रनिंग बोर्ड में प्लास्टिक एलिमेंट देखने को मिलेगा और उसके जस्ट ऊपर की तरफ जो डोर क्लैडिंग है, मैं यहाँ से अनलॉक कर लेता हूँ। डोर क्लैडिंग जो है उसमें नीचे की तरफ यहाँ पर आपको हल्का सा एलिमेंट देखने को मिलता है जो कि यहाँ से पीछे की तरफ पूरा का पूरा चल रहा है। अब जब एक्सेसरीज आएगी तो किसी दिन अलग से डिटेल्ड व्लॉग एक्सेसरीज पे भी बनाएंगे, मगर उसके लिए नीचे आप कमेंट कर दीजिएगा। जैसे आप पीछे की तरफ चलते हो वैसे यहाँ पर आपका ग्लास खत्म होता है और उसके साथ यहाँ पर कोने में छोटा सा एक ग्लास यूज्ड है जिसकी वजह से अंदर रोशनी भी अच्छी रहती है और आप बहुत ज़्यादा ना क्लॉस्ट्रोफोबी महसूस नहीं करते। अब आ जाते हैं पीछे की तरफ, तो पीछे की तरफ जी हाँ आपको फ्रंट और रेयर दोनों डिस्क ब्रेक मिल रहे होते हैं जिसकी वजह से आपकी गाड़ी की कंट्रोलिंग भी अच्छी हो जाती है और लाइफ थोड़ी सी ना कॉम्प्लिकेशन से दूर हो जाती है। तो I really wish कि मैक्सिमम कार्स में ना फ्रंट और रेयर डिस्क आने ही चाहिए। अब डोर्स हैंडल की मैं बात करूं तो अच्छे चंकी बड़े साइज़ का आपको डोर मिलता है और डोर हैंडल्स मिलते हैं और खोलने का वही कुछ इस प्रकार का मैकेनिज्म। मुझे इस प्रकार के डोर हैंडल्स अच्छे लगते हैं क्योंकि कहते हैं ना बेसिक गुड लुकिंग है। कई गाड़ियों में फ्लश वाले डोर हैंडल्स आने लग गए आजकल, दे आर ऑल्सो गुड, पर जो बेसिक है वो तो बढ़िया ही है। अब चलते हैं पीछे की तरफ, तो जैसे आप पीछे चलोगे वैसे ही सबसे पहले ऊपर की तरफ आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर मिलेगा, अच्छा खासा खूबसूरत छोटी साइज़ का स्पॉइलर। उसके साथ ही यहाँ पर मिलती है आपको एक रूफ माउंटेड लाइट, अच्छी खासी लाइट की साइज़ भी है और लाइट का जो लेवल है वो भी बिल्कुल डिसेंट है। जैसे लाइट के नीचे देखोगे वैसे ही ग्लास में आपको मिलते हैं डिफॉगर और एक छोटा सा वाइपर। तो पीछे जो वाइपर है अच्छा खासे साइज़ का है और जो इसका पर्पज़ है वो सॉल्व कर देगा। इस वक्त हम आए हुए हैं किया रोशन मोटर्स। सो अगर आप लोगों को भी गाड़ी किया खरीदनी हो तो आप जा सकते हो, गाड़ी का एक्सपीरियंस ले सकते हो। अब क्योंकि रेड कलर है इसलिए पीछे वाली कनेक्टिंग टेल लैम्प बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं होगी, मगर और कोई कलर में अगर आप देखोगे तो अच्छी खासी साइज़ की आपको दिख रही होगी। यहाँ से चलती हुई एक कनेक्टिंग टेल लैंप पूरी की पूरी गाड़ी में पीछे की तरफ है। रात को देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। जब हम चलाएंगे तो वील ट्राई वील ट्राई कि हम इसके ऊपर डिटेल्ड व्लॉग बनाएं। अभी भी वील ट्राई कि हम थोड़ी देर गाड़ी ऑन करके और ये जो लाइट है इसकी आपको रोशनी दिखाएं। सेंटर में किया का बहुत ही खूबसूरत आपको लोगो देखने को मिलता है। Right hand side GT line की बैजिंग और लेफ्ट हैंड साइड आपको kia sonet की बैजिंग, मतलब सिर्फ sonet की बैजिंग देखने को मिलती है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपका रेयर कैमरा मॉड्यूल है वो देखने को मिलता है और उसके नीचे जो रेयर स्किड प्लेट है उसके अंदर भी आपको एक बहुत ही खूबसूरत लाइट देखने को मिलती है। अब ये लाइट जो है ये हम बहुत प्रीमियम कार्स में देख रहे होते हैं, नीचे की तरफ विजिबिलिटी भी बहुत अच्छी हो जाती है और क्योंकि हम रेस करने वाले लोग हैं तो हमको ये स्पोर्टी लुक और ज़्यादा अच्छा लग रहा होता है। पीछे की तरफ अगेन आपको डार्क ग्रे कलर मिल रहा होता है, नीचे की तरफ से कुछ इस प्रकार का लुक।
अब बॉडी कलर्ड ही आपको यहाँ पे पैनल्स देखने को मिलते हैं, तो ये तो है ही, इसके साथ में इसको सिर्फ प्लास्टिक नहीं रखा गया, इसके अंदर भी आपके जो ये पैनल हैं इनको बॉडी कलर करा गया है। उसके साथ में यहाँ पर मिलते हैं आपको रिफ्लेक्टर्स और उसके ऊपर मिलते हैं गाड़ी के अंदर कुल मिला के चार रेयर पार्किंग सेंसर। तो जी हाँ, कोई कमी नहीं छोड़ी कंपनी ने, कोई कंजूसी नहीं कर रखी है। पीछे की तरफ यहाँ पर आपको दो और यहाँ पर आपको दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं। अब ये कनेक्टिंग टेल लैम्प कैसी है वो तो जब चलाएंगे तब उसके बारे में बात कर लेंगे, मतलब अभी थोड़ी देर रोशनी के बारे में। अब कहाँ से खोलूँ, कहाँ से खोलूँ, तो अब गाड़ी ओपन करने के लिए यहाँ पर आपके पास बटन है। जैसे आप इस बटन को प्रेस करते हो वैसे ही यहाँ पर आपको जो टेल लैंप है उसके लिए लाइट्स मिल जाती है, कोने पर बटन मिल जाता है, कैमरा मॉड्यूल, और उसके साथ में यहाँ पर आपको एक हैंडल मिल जाता है जिसको आप पकड़ के ऊपर और नीचे इस दरवाजे को कर सकते हो। अब इसके साथ में कंपनी ने एक छोटी मोटी चीज़ें कर रखी जो कि हम व्लॉगर्स को बतानी चाहिए। कोने में अगर आपकी कभी भी गाड़ी की ट्रंक अंदर से लॉक हो जाए और आपको खोलनी पड़ जाए, कोई आपके पास टूल ना हो, तो यहाँ गाड़ी की चाबी या कोई स्क्रू ड्राइवर डाल के ऐसे पुश करोगे तो आप इसे मैनुअली भी खोल सकते हो। तो छोटी छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए। अब चलते हैं अंदर की तरफ। 375 लीटर का आपको रेयर में बूट स्पेस मिल रहा होता है। कोने पर यहाँ पर हमारे पास में एक वूफर का प्लेसमेंट है, सॉरी सब वूफर का प्लेसमेंट है। बॉश नहीं, बॉज, बॉज का इस गाड़ी के अंदर म्यूजिक सिस्टम आ रहा होता है, सेवन स्पीकर्स, बहुत मधुर साउंड और होना भी चाहिए। मतलब आप समझ रहे हो ना, आपको कंपनी फिटेड ही इतना अच्छा म्यूजिक सिस्टम मिले तो इससे ज़्यादा और क्या ही चाहिए। अब back to the basic good conversation. कोने के अंदर यहाँ पर आपको मिल रही होती है एक लाइट, जिसकी वजह से आप अंधेरे में भी अगर आपको सामान रखना है तो आप आसानी से सामान रख सकते हो। और उसके साथ में मिलती है नीचे की तरफ यहाँ पर एक ट्रे जिसको आप ऐसे करके ऊपर उठा सकते हो। नीचे की तरफ आपको स्पेयर टायर मिल रहा होता है, जी हाँ, कोई पंचर किट वगैरह वैसा नहीं है। One ninety five sixty five R fifteen का आपको स्पेयर टायर मिल रहा होता है, जिसके साथ में यहाँ पर आपको बेसिक जितने भी टूल्स होते हैं, first aid kit, recovery tool, वो सारे के सारे यहाँ पर रखे हुए हैं। किसी दिन हम इसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। अभी हमारे रिलेटेस्ट एक दोस्त ने कहा कि यार जोजो भाई मुझे तो टायर लगाना तक नहीं आता, तो अगर आप मुझे कमेंट करके बोलोगे तो we'll make a vlog on that also. नीचे की तरफ यहाँ पर आपको एक रिकवरी टूल के अलावा एक सेफ्टी टूल भी मिल रहा होता है, वो होता है ना ट्रायंगल टाइप में वो सारी चीज़ें, और अच्छा खासा आपको स्पेस ऊपर की तरफ। यहाँ पार्सल ट्रे, बेस वेरिएंट में पार्सल ट्रे नहीं मिलेगी, टॉप वेरिएंट में आपको पार्सल ट्रे मिलेगी, नहीं मिलेगी तो आप लगवा भी लेना, अच्छी चीज़ होती है। अब यहाँ से करते हैं इसको बंद और चलते हैं सेकंड रो की तरफ। सो, अच्छा खासा थंब है, अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी, कोने पे बहुत सारा पियानो ब्लैक होने की वजह से ये जो लुक है गाड़ी का ये वैसे भी बहुत खूबसूरत है। एंड मैं Jaipur से मुंबई आईएमटी जो ट्रांसमिशन है sonet का वो लेकर गया था, भाई साहब नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस। अब जैसे आप दरवाज़ा खोलते हो रेयर वाला, सबसे पहले एक तो ये दरवाज़ा स्टेप्स में खुलता है, तो आपको जितना खोलना है आपको उतना ही खोलना है, ऐसा नहीं है कि पूरा ही खोलना पड़ेगा। अगर आपको खोलना पड़े तो 45 डिग्री एंगल से थोड़ा सा कम आपका ये दरवाज़ा खुल रहा होता है। अब चलते हैं अंदर की तरफ। सबसे पहले थोड़े से अपडेट आ चुके हैं और ये जो अपडेट है पहला, ये कमेंट करके आप मुझे बताना पुराने वेरिएंट में था या नहीं था, हमारी वाली में नहीं था। और ये भाई साहब मैं इसका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। किया के अंदर आपको रेयर के अंदर जो कंपनी फिटेड सनशेड्स मिलते हैं, इसकी वजह से ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। राजस्थान में तो थोड़ी ज़्यादा ही हो जाती है। अब उसके नीचे की तरफ यहाँ पर आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिलेगा। हल्का सा प्लास्टिक जो है उसको प्लेन ना रखकर उसमें हल्का सा अलग सा टच आपको देखने को मिलता है। अगर आप दूर से देखते हो तो जैसे कोई मैश हो, कार्बन फाइबर हो, वैसी सी थोड़ी ये फील दे रहा होता है। अच्छी बिल्ड क्वालिटी। नीचे की तरफ यहाँ पर हमारा हल्का सा उसी के अंदर ट्रायंगुलर शेप डिज़ाइन आ रहा होता है, जो किया के टॉप वेरिएंट है उसके अंदर ये अलग कलर में होती है, अलग मटेरियल की होती है। यहाँ पर है प्लास्टिक के अंदर, मगर उसको एक अलग डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है। उसी के साथ में सिल्वर कलर के यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिल जाता है। अब ये डोर हैंडल भी यहाँ तक का ही है, मगर इसको यहाँ तक एक्सटेंड करा है जस्ट फॉर डिज़ाइन एलिमेंट। कोने में जहाँ आप देखोगे तो यहाँ पर आपको GT line के अंदर यहाँ पर हल्का सा जो सॉफ्ट टच मटेरियल है वो रैप्ड देखने को मिलता है, जिसकी वजह से थोड़ा सा और प्रीमियम लुक दे रहा होता है। नीचे की तरफ आप देखोगे तो बॉस की आपको ब्रांडिंग, सो बॉस जो है जिन लोगों को मालूम है उनको मालूम है, जिनको नहीं मालूम हम बता देते हैं। बॉस जो है बहुत ओवर प्रीमियम ब्रांड है और कुछ ज़्यादा ही मधुर इनका संगीत होता है। तो यहाँ पर आपको स्पीकर का प्लेसमेंट, जिसमें अगेन मैश ट्रायंगुलर शेप की आपको यहाँ पर ग्रिल मिलती है। यहाँ पर आपके पास में थोड़ा सा स्पेस जिसमें आप वाटर बॉटल्स और बाकी चीज़ें रख सकते हो। दो लीटर की एक बड़ी बॉटल रख दो और एक एक लीटर की या 500 सौ एम एल की छोटी दो तीन बॉटल्स इसमें आ सकती है। कभी स्पेस जो है इसमें यहाँ पर आपके पास में स्पेस अलग से निकला हुआ है, तो पकड़ने में आसान है, मगर अगर आप कॉइन्स वगैरह रखोगे तो इधर से निकल सकते हैं। <laughs> अब चलते हैं अंदर की तरफ। तो सबसे पहले अंदर बैठना है आसान, आराम से आप नॉर्मली बैठ सकते हो। हरदम जब भी आप कंपनी से गाड़ी लो तो हरदम यहाँ स्कफ प्लेट लगवानी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि उसकी वजह से होने वाले स्क्रैचेस यहाँ वाले थोड़े से कम हो जाते हैं। अब हम बैठते हैं अंदर की तरफ। सो सीटें आगे पीछे बहुत ज़्यादा हो रखी है, सो प्रॉपर सीटों का हमने अरेंज नहीं कर रखा। अब सबसे पहले गाड़ी में बैठते ही हम आपको दिखा देते हैं हेडरूम। मेरी 165 सेंटीमीटर हाइट है और अगर मैं बात करूं तो इतना मेरे पास में एक्स्ट्रा हेडरूम है। तो यस, वो जो पीछे वाली बॉक्सी शेप डिज़ाइन है वो यहाँ बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है बैठने के अंदर, क्योंकि GT line है इसलिए इंटीरियर ऑल ब्लैक है, दिखने में थोड़ा सा कूल लग रहा होता है, मगर वाइट के अंदर क्लोस्ट्रोफोबिनेस थोड़ी सी कम हो रही होती है। कोने पर हमारे पास यहाँ पर ग्रैब हैंडल है, जिसके साथ में यहाँ पर हमारे पास में कोट हैंगर आ जाता है। बीचों बीच एक रीडिंग लैंप मिल जाता है जो कि येलो कलर का है, और प्लेसमेंट ठीक है, मतलब डिसेंट प्लेसमेंट है, बहुत अच्छा भी नहीं तो बहुत बुरा भी नहीं। सीटों के टेक्सचर की बात करूँ तो भाई साहब बहुत खूबसूरत सीट्स है, मतलब अच्छा लेदराइट काम में लिया गया है, जिसके अंदर यहाँ पर आपकी जो एम्बोज्ड, जिसको कहते हैं ना, क्या बोलते हैं इसको यार, मैं नाम भूल रहा हूँ, जिसमें ये हल्के से छेद से बने हुए हैं ना, इसकी वजह से ये और ज़्यादा प्रीमियम हो जाता है। कई लोगों को लगता है कि वेंटिलेटेड सीट्स है, मगर ये वेंटिलेटेड नहीं है, बेसिक सीट्स है, मगर दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। कोने पर यहाँ पर आइसोफिक्स सीट्स माउंट मिल जाते हैं, जिसकी वजह से छोटे बच्चों को अगर आप गाड़ी में बैठाते हैं तो उनकी सेफ्टी थोड़ी और एनहेंस्ड हो जाती है। पीछे की तरफ जब आप यहाँ देखोगे तो अच्छा खासा आपको स्पेस मिल रहा होता है। सो पार्सल ट्रे की साइज़ अच्छी खासी है और मजबूत पार्सल ट्रे जिस पे आप खूब सारा सामान रख सकते हो। पीछे की तरफ आपको सिर्फ दो हैंडरेस्ट मिलते हैं, मतलब हेडरेस्ट मिलते हैं पीछे की तरफ दो, जो कि एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। और अगर एडजस्ट की बात करूं तो अच्छे खासी कंफर्टेबल है, I am very comfortable, कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं है। कंफर्ट से याद आया, सेंटर के अंदर आपको यहाँ पर एक आर्म रेस्ट मिल रहा होता है और ये वाला जो आपका र-, जिसे हैंड रेस्ट कह सकते हैं हम बेसिक, तो यही जो हैंड रेस्ट है इसमें बीच में आप फ़ोन वगैरह रखना चाहो तो यहाँ पर ये देखो भाई लोगों, यहाँ पर आप आराम से अपना फ़ोन भी रख सकते हो और उसके साथ में आप यहाँ पर दो कप्स भी रख सकते हो। अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, अच्छी मजबूत बिल्ड क्वालिटी है। और अगर मैं अब बात करूं अगली अंडर थाई सपोर्ट की, तो डिसेंट मेरे को अंडर थाई सपोर्ट मिलता है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं तो बहुत बुरा भी नहीं। पीछे वाली सीट हल्की सी फ्लैट आउट है, अगर ये यहाँ से हल्का सा कर्व बनता तो थोड़ी सी चीज़ें और आसान हो जाती, मगर अभी भी इट्स वेरी गुड। यहाँ पर हमको मिल जाती है एसी वेंट, तो सेंटर में हमारे पास दो छोटी छोटी सी एसी वेंट है जिसका फ्लो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। और उसके साथ में यहाँ पर लगा हुआ पियानो ब्लैक और थोड़ा सा बहुत माइन्यूट यहाँ पर सिल्वर ग्रे कलर का एलिमेंट। अब जो बाकी जो बेस वेरिएंट है उसमें ये क्रोम और सिल्वर कलर का है, इसमें थोड़ा डार्क रखा गया है। और ऊपर की तरफ यहाँ मिलता है आपको एयर प्योरीफायर, तो जी हाँ, रेयर के अंदर आपको एयर प्योरीफायर मिलता है, जिसकी वजह से आफ्टर कोविड ना ये चीज़ें थोड़ी सी फैंसी से ज़्यादा यूजेबल हो चुकी है कि आपकी गाड़ी में एयर प्योरीफायर लगा हुआ है। जब, अ, कभी ड्राइव करेंगे तो इसके बारे में थोड़ा सा और बातें कर लेंगे, पर बेसिक अच्छा एयर प्योरीफायर है। यहाँ से डिजिटल सारी की सारी चीज़ें चेंज हो रही होती है। और नीचे की तरफ यहाँ पर हमको मिल जाते हैं दो सी टाइप पोर्ट, और उसके साथ में यहाँ पर नीचे की तरफ मिल जाता है बहुत सारा स्पेस, जिसमें ना आप मतलब फ़ोन अगर आप चार्ज वगैरह कर रहे होंगे ना तो आप फ़ोन को ऐसे रख सकते हो, इससे ज़्यादा कोई यूजेबिलिटी नहीं है। पर हाँ, फिर भी अगर आपके पास में कोई चीज़ है तो उसका फ़ायदा तो उठाओ। दोनों सीटों के पीछे की तरफ आपको बहुत छोटी, मतलब एक मेरा हाथ है ना उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा इस साइज़ के आपको मैगजीन होल्डर मिल जाते हैं, इस तरफ भी और इस तरफ भी, जिसकी वजह से चीज़ें हो जाती है रखना थोड़ा सा आसान। तो अच्छी बात है अगर ऑर्गेनाइज़र और ऐसी चीज़ें हो तो इट्स गुड. ऊपर की तरफ जब आप यहाँ देखोगे तो आपको एयरबैग की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। तो इस गाड़ी के अंदर फ्रंट दोनों एयरबैग्स और कर्टेन एयरबैग्स सारे के सारे हैं, तो कुल मिला के 6 एयरबैग्स हैं एंड 7 स्पीकर्स। तो आओ अब चलते हैं जो फ्रंट के अंदर को ड्राइवर साइड जो है वहाँ पर, और देखते हैं वहाँ और क्या-क्या स्पेशल है। पीछे की तरफ डिसेंट है, नीचे की तरफ हल्का सा यहाँ पे हम्प बना हुआ है, उसके अलावा नीचे की तरफ अच्छा खासा आपको स्पेस मिल रहा होता है। स्पेस में बैठने में कोई कमी नहीं, जिस साइज़ की और जिस, अ, क्वालिटी में आपको ये गाड़ी मिल रही है उसके हिसाब से पीछे बैठने पर भी मज़ा है। और कोने पर ये ग्लास जिसके बारे में बात कर रहा था उसके होने की वजह से हल्की सी रोशनी आने पर यू फील गुड, मतलब you don't feel that bad. और बाकी सारी चीज़ें अच्छी है, कंफर्टेबल है और जैसी होनी चाहिए बिल्कुल वैसी की वैसी है। तो आइए अब चलते हैं फ्रंट के अंदर और वहाँ देखते हैं और क्या स्पेशल है। अब दोस्तों आगे जाने से पहले कुछ चीज़ें और बता देते हैं क्योंकि वो भी नहीं रहनी चाहिए। सबसे पहले एक तो जो सीट है ये 60-40 के अंदर स्प्लिट हो जाती है, मैं इसको हल्का सा नीचा कर देता हूँ। तो ये जो सीट है ये 60-40 में स्प्लिट हो जाती है, जिसके बाद में आप पीछे की तरफ और ज़्यादा सामान रख सकते हो या सामान को एक्सेस कर सकते हो। उसके अलावा कोने पर यहाँ पर हमारे पास में ये दब गया, मैं वापस निकाल देता हूँ। यहाँ पर हमारे पास में इस गाड़ी के अंदर जो सीट बेल्ट है, 2 पॉइंटर सीट बेल्ट मिल रहे होते हैं, जिसकी वजह से सेफ्टी और ज़्यादा इन्हांस हो जाती है। और उसके साथ में सेंटर में भी आपको 2 पॉइंटर सीट बेल्ट मिलता है, सिर्फ लैप बेल्ट नहीं मिलता, जिसकी वजह से पीछे जो पैसेंजर बैठे हैं उनकी सेफ्टी थोड़ी सी एनहांस हो जाती है। लेटेस्ट नॉर्म्स के हिसाब से जितनी भी गाड़ी आ रही है इसके अंदर रेयर जो पैसेंजर हैं उनके लिए भी अलार्म होता है अगर वो सीट बेल्ट ना लगाएं तो। थोड़ी सी कूल चीज़ है, अच्छी चीज़ है, ऐसी चीज़ें होना इज़ वेरी गुड. हाँ, उससे पहले मैं बता देता हूँ, कोने पर यहाँ पर हमारे पास फ्यूल टैंक का लिड है और 45 लीटर इसके अंदर फ्यूल डल रहा होता है। कुल मिला के आपको ये दो ऑप्शंस में मिलता है, पेट्रोल और डीजल। पेट्रोल में कौन सा इंजन ऑप्शन है, डीजल में कौन सा है, वो वीडियो में थोड़ी देर बाद में आगे चलेंगे तब बताएंगे। अब दरवाजे की बात करते हैं, फ्रंट को पैसेंजर साइड, तो अच्छा खासा बड़ी साइज का दरवाज़ा है, 45 डिग्री एंगल से थोड़ा सा पास खुल रहा होता है और अगेन ये स्टेप्स के अंदर खुल रहा होता है, जहां पर भी आप चाहोगे ये दरवाज़ा बिल्कुल वहां पर ही रह रहा होता है। नीचे की तरफ जब आप यहाँ देखते हो तो अम्ब्रेला होल्डर मिल जाता है, कोने पे देख सकते हो ना अम्ब्रेला, ऐसे मत बोलना कि जो जो बोल रहा है। कोने में यहाँ पे आप अम्ब्रेला रख सकते हो, उसके साथ में एक एक लीटर की दो बॉटल रख सकते हो। बॉस के प्रीमियम स्पीकर जिसके साथ में कुछ इस प्रकार से दिखने वाली आपको ग्रिल मिल रही होती है। यहाँ पर आपके पास में थोड़ा सा सॉफ्ट टच मटेरियल रैप्ड है, जिसे कहते हैं ना फैब्रिक रैप्ड है, जिसकी वजह से यू फील वेरी प्रीमियम। हालांकि ये गंदा थोड़ा ज़्यादा हो रहा होगा तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। कोने पर यहाँ पर आपके पास में हार्ड टच मटेरियल जिसके साथ में एक सिल्वर लाइन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, लॉक अनलॉक करने का मैकेनिज्म, और उसके साथ में जो यहाँ पर डोर लॉक करने का है ये बिल्कुल प्लेन रखा गया है, इसको बिल्कुल फैंसी नहीं रखा गया है। अब अंदर की तरफ जब आप चलते हो तो बकेट फिनिश अच्छी खासी आपको यहाँ पे सीटें मिलती है, और ये जो छेद वाली जगह इसको बोलते हैं परफोरेटेड। सो अभी मैं भूल गया था, परफोरेटेड आपको यहाँ पर ये सीट्स मिल रही होती है, दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। GT line की बीचों बीच ब्रांडिंग और उसके साथ में ब्लैक और हल्का सा क्रीम वाइट कलर का आपको इंटीरियर मिल रहा होता है। फ्रंट के अंदर एयरबैग की ब्रांडिंग, तो इसमें एयरबैग जो है वो लगा हुआ है, इसलिए आप सीट कवर चेंज नहीं कर सकते।
हालांकि इसके ऊपर दूसरे कवर आप लगा दोगे। अब इसके साथ में हम चलते हैं अंदर की तरफ और बैठ के दिखाते हैं कुछ और चीज़ें। तो सबसे पहले सीट ज़्यादा ही पीछे हो रखी थी। कोने पर यहाँ पर आपके पास में ट्विटर मिल जाता है, जिसके ऊपर हल्का सा क्रोम का सदुपयोग, तो कुछ ही जगह है जिसमें इसमें क्रोम लगा हुआ है। अंदर से देखते हो तो अच्छे खासे बड़ी साइज के आपको ORVM देखने को मिलता है। वही जो पुराना क्लासिक आपको लुक था वैसे का वैसा आपको डैशबोर्ड मिल रहा होता है। बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, हार्ड प्लास्टिक और हल्का सा ऐसा है, हल्का सा जिसे कहते हैं ना स्लाइड होता हुआ, तो इसके ऊपर आप कोई सामान नहीं रख सकते, नहीं तो स्लाइड होकर नीचे आ जाएगा। एयर बैग की आपको यहाँ पर ब्रांडिंग देखने को मिलती है। एसी वेंट, वही जो sonet में आपको एसी वेंट मिलती है वैसी की वैसी डिज़ाइन एलिमेंट, कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं है। दिखने में बहुत खूबसूरत है तो मुझे नहीं लगता कंपनी को चेंज भी करना चाहिए। सेंटर में आराम से इधर उधर आप टिल्ट कर सकते हो। प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, आ, हल्का सा सिल्वर कलर का एलिमेंट यूज्ड है और उसके साथ में यहाँ पर आप जब देखते हो तो आप सेटिन क्रोम कह सकते हो, पर दिखने में ये क्रोम जो है हल्का सा ग्रे एलिमेंट, ये दिखने में बहुत खूबसूरत है। अब आगे की तरफ जो आपको तीनों पावर विंडो है ये सारी मैनुअल मिलती है, सिर्फ driver side auto in GT line. मगर अगर आप एक्स लाइन वाला वेरिएंट खरीदते हो तो उसमें आपको ग्रे कलर मिलेगा और ग्रे कलर के साथ में आपको चारों पावर विंडो ऑटो मिलती है, तो आप चारों पावर विंडो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। अब दिखाते हैं आपको ग्लव बॉक्स। ग्लव बॉक्स में अच्छा खासा आपको स्पेस मिलता है और उसके साथ में आपको एक मैनुअल मिलती है। किया की जो मैनुअल है, इनको रखने का जो कवर है ना भाई साहब, इससे ज़्यादा मुझे खूबसूरत आज तक कभी कोई चीज़ नहीं मिली। मतलब लग्जरी कार की तो अलग बात है। नीचे की तरफ यहाँ पर आपके पास में कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। ऑर्डिनरी ग्लव बॉक्स जो कि अच्छा खासा डिसेंट अच्छी डेप्थ वाला आपको ग्लव बॉक्स मिल रहा होता है। खूब सारा इसमें आप सामान रख सकते हो, लॉकेबल वगैरह कुछ नहीं आता। पर इस केस की जो गाड़ियां हैं उनमें किसी में भी आपको लॉकेबल ग्लव बॉक्स नहीं मिल रहा होता है। ऊपर की तरफ जब आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है वैनिटी मिरर। तो यस, वैनिटी मिरर है, वैनिटी लाइट मिसिंग है, पर इस वाली जो रेंज है इसमें नहीं होता। I really wish किया आप एक वैनिटी लाइट इधर दे देते तो थोड़ी सी चीज़ें ना आसान हो जाती। हालांकि vanity mirror is good thing, अगर लाइट होती तो और अच्छा होता। और दूसरी चीज़ जो हमको सबसे ज़्यादा लगती है वो ये लगती है भाई साहब, ये जो है ना ये आगे की तरफ नहीं होते, जिसकी वजह से यहाँ से बहुत सारी धूप आ रही होती है। पता नहीं एडास इंपॉर्टेंट हो गया, एयरबैग्स इंपॉर्टेंट हो गए, मगर ये सनशेड्स आगे पीछे क्यों नहीं होते। पर एनीवेज चलो back to the basic conversation. अब गाड़ी के अंदर इस तरफ जब आप देखते हो तो अच्छा खासा आपको स्पेस मिल रहा होता है। ऑल ब्लैक थीम होने की वजह से गंदी थोड़ी कम हो रही होगी। और इस तरफ जब आप देखते हो तो अच्छा खासा आपके पास में स्पेस, जिसे कहते हैं ना बकेट फिनिश सीट और बाकी सारी चीज़ें। अब इस तरफ बैठेंगे, उसके बाद में इस तरफ बात करेंगे कि और क्या-क्या सारी चीज़ें अवेलेबल है गाड़ी के अंदर। ऊपर की तरफ बहुत ही खूबसूरत इसमें सनरूफ है, डिसेंट साइज़ की है, जैसी साइज़ चाहिए वैसी की वैसी सनरूफ है। अगेन अच्छा खासा कंपनी ने यहाँ पर मटेरियल यूज़ करा गया है, जिसकी वजह से बाहर वाली धूप अंदर की तरफ नहीं आएगी। अच्छा है कंपनी ने कर्टन नहीं दिया, नहीं तो मैं कर्टन से बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा होता हूँ। अब चलते हैं ड्राइवर सीट की तरफ और देखते हैं वहाँ क्या स्पेशल है।
सो दोस्तों, अब हम चलते सीधे के सीधे ड्राइवर साइड। सबसे पहले जो डोर हैंडल है इसके ऊपर कोने पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा होता है। सो आपकी चाबी जो है पॉकेट में रखो और आराम से एक्सेस कर लो। अब जैसे आप अंदर की तरफ चलते हो वैसे ही कुछ चीज़ें थोड़ी सी अलग हो चुकी है ड्राइवर साइड, मगर उससे पहले बाकी चीज़ें बता देते हैं। कोने पे अगेन आपको ट्विटर, ट्विटर के चारों तरफ आपको क्रोम इंसर्ट देखने को मिलता है, लॉक अनलॉक करने का मैकेनिज्म है, उसके साथ में पावर विंडो ऑटो मिलती है आपको ड्राइवर साइड और बाकी सारी मैनुअल मिलती है। GT line के अंदर लॉक अनलॉक करने का मैकेनिज्म और उसके साथ में आप ओ आर वी एम जो है उनको ऑटो फोल्ड कर सकते हो। यहाँ से इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपको ओ आर वी एम मिल रहे होते हैं, अपने हिसाब से आप उनको एडजस्ट कर सकते हो। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको मिलती है पावर विंडो जो रेयर है उसके लिए लॉक, ताकि छोटे बच्चे अगर बैठे हो तो आप पीछे वाली पावर विंडोज़ को लॉक कर सको। अच्छा खासा कभी स्पेस जिसमें आप सामान रख सकते हो और अच्छा स्टर्डी आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिलता है। कोने पर यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच एलिमेंट, जिसके बाद में जब भी आप यहाँ बैठेंगे हाथ करके ऐसे तो यू फील वेरी कंफर्टेबल। नीचे की तरफ आपको बहुत सारा स्पेस मिलता है जिसमें आप वाटर बॉटल्स रख सकते हो, कोने पर अम्ब्रेला रख सकते हो, रोल्स रॉय टच, और उसके साथ में स्पीकर का यहाँ पर आपको प्लेसमेंट मिलता है। अगेन प्रीमियम बॉस के आपको स्पीकर मिलते हैं। अब जैसे आप इस तरफ आते हो वैसे चीज़ें चेंज क्या है। सबसे पहले एक तो आप अपनी जो ये जो सीट है इसको ऊपर और नीचे, मतलब हाइट जो एडजस्टमेंट है वो तो आप मैनुअली कर लो, मगर उसको छोड़ के बाकी जितने भी काम है वो सारे के सारे आप इलेक्ट्रिकली कर रहे होंगे। तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट मिल जाती है जिसको आप आराम से बैठे-बैठे अपने हिसाब से कर सकते हो। अब इसकी वजह से ज़िंदगी हो जाती है थोड़ी सी आसान, तो महंगा सौदा। अब जैसे आप अंदर की तरफ देखोगे वैसे ही फ्यूल लिड ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर बटन मिल जाता है, 45 लीटर का फ्यूल टैंक, क्योंकि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है तो इसलिए यहाँ पर आपके पास में ब्रेक, मतलब ब्रेक और एक्सेलेरेटर का आपको यहाँ पर पैडल मिल जाता है। कोने पे एक छोटा सा आपको डेड पैडल मिल जाता है और यहाँ से अगर आपको बोनट ओपन करना तो उसका लैच है, फ्यूज बॉक्स आपका यहाँ पर आ जाता है। अब चलते हैं अंदर की तरफ। सो, सबसे पहले बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पर मिलता है स्टेयरिंग। तो मैं क्या करता हूँ, क्योंकि इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट है इसलिए सीट थोड़ी सी पीछे कर लेता हूँ। सो भाई लोगों, सबसे पहले एक तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आपको मिलता है स्टेयरिंग व्हील। सो यहाँ से हम स्टार्ट कर लेते हैं, थोड़ी देर में इधर वाले बटन है उनके ऊपर भी बात करेंगे। सो, बहुत ही खूबसूरत। अब इसके अंदर आपको यहाँ पर मिलता है पैडल शिफ्टर, तो यस बहुत ही खूबसूरत पैडल शिफ्टर, और उसके साथ में यहाँ पर पियानो ब्लैक एलिमेंट, आपको लेदर रैप्ड स्टीयरिंग मिलता है जिसकी वजह से आपकी ग्रिप अच्छी रहती है। नीचे की तरफ जब आप यहाँ देखोगे तो आपके पास में यहाँ पर लिखा हुआ है GT line, एक्स लाइन, अगर ये टॉप वेरिएंट होगा तो यहाँ पर एक्स लाइन की ब्रांडिंग होगी, और उसके साथ में यहाँ पर हल्का सा सिल्वर कलर का एलिमेंट, बीचों बीच किया की बैजिंग और उसके साथ में एयरबैग की ब्रांडिंग। इस तरफ जब आप देखोगे तो आपके पास में एडास और बाकी सारे के सारे फीचर्स जो हैं उसके लिए बटन मिल जाते हैं। जब चलाएंगे गाड़ी तब इनके बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। लेफ्ट की तरफ जब आप यहाँ देखते हो तो आपको इस तरफ सारे के सारे मीडिया कंट्रोल्स मिल जाते हैं। अब जैसे आप यहाँ पर, मतलब यहाँ से पहले कुछ बेसिक चीज़ें और बात कर लेते हैं। यहाँ पर जब आप देखते हो तो आपको हैंडरेस्ट मिलता है। साइज़ छोटी है मगर ये जो हैंडरेस्ट है ये दोनों लोगों के लिए काम कर जाता है, मतलब उस तरफ वाले और इस तरफ वाले भी। हैंडरेस्ट के नीचे की तरफ यहाँ पर जब आप देखते हो तो आपको ठंडी ठंडी हवा आएगी क्योंकि इसमें प्योरीफायर लगा हुआ है। उसके साथ में यहाँ पर आपके पास थोड़ा डिसेंट स्पेस है जिसके अंदर आप छोटी मोटी जो चीज़ें होती है ना बार बार काम में नहीं ले रहे हो वो रख सकते हो। जब यहाँ देखोगे तो आपको यहाँ पर रेयर में जो प्योरीफायर है उसके लिए यहाँ पर सिंबल मिल जाता है। यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हो, यहाँ से फिर से ऑन कर सकते हो। इसको मोड जो भी आप एडजस्ट करना चाहते हो उस मोड में आप इसको सेट कर सकते हो, मतलब फ़ैन स्पीड क्या रखना चाहते हो वैसे। और उसके साथ में यहाँ पर आपके पास डिस्प्ले आता है कि आप डिस्प्ले कैसा करना चाहते हो। यहाँ से हम इसको वापस कम कर देते हैं। सो एयर प्योरीफायर होना इज़ कूल थिंग। सो अब नीचे की तरफ जब आप देखते हो तो यहाँ पर आपके पास में जो स्टेयरिंग है उसको एडजस्ट करने का बटन मिलता है। सो ये जो स्टेयरिंग है ये ऊपर और नीचे, मतलब आप है ना इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। टेलीस्कोपिक नहीं है, सिर्फ टिल्टेबल है। सो मैंने ट्राई करा था कि क्या मालूम टेलीस्कोपिक भी कंपनी दे दे, पर ऐसा नहीं करा है। कोने पर यहाँ पर हमारे पास में मैनुअल हैंड ब्रेक मिलता है, अच्छा खासा बड़ी साइज़ का। और वो जो फील है ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला आपको यहाँ पर फील देखने को मिलता है। कोने पर यहाँ पर आपके पास में दो कप होल्डर है, कप होल्डर के बीचों बीच स्पेस है जिसके अंदर आप सेलफोन वगैरह भी रख सकते हो। और यहाँ पर हमारे पास में मैनुअल ट्रांसमिशन है। आई ट्राई कि वो जो एच टी के प्लस है मैं उसका भी वीडियो बनाऊँ ताकि आप लोगों को और अच्छा, जिसे कहते हैं ना नॉलेजेबल चीज़ें समझ में आ जाए कि कौन सा वेरिएंट आपको लेना चाहिए, वो सारी चीज़ें। अब यहाँ पर जब आप देखते हैं तो सबसे पहले एक तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, आपको तीनों ऑप्शंस मिलते हैं इसमें, ऑटोमेटिक, मैनुअल और I M T. I M T का मतलब हो गया इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन। कैसे काम करता है? नीचे की तरफ गाड़ी में क्लच नहीं होता, आपकी गाड़ी ऑटोमेटिक ही होती है, आपको सिर्फ गियर डालने और आगे पीछे करना है। जिन लोगों को अभी भी आईएमटी समझ में नहीं आता, आई ट्राई कि मैं उसके ऊपर डिटेल्ड में आपको समझा सकूं किसी आईएमटी को यूज़ करके, मगर उससे पहले कम से कम पाँच दस लोगों को आईएमटी वाला नीचे की तरफ कमेंट कराना पड़ेगा और मेरा वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, तभी हम उसके ऊपर एक और अच्छा डिटेल्ड कंटेंट लेकर आएंगे। तो नीचे की तरफ यहाँ पर आपके पास में डिसेंट स्पेस है, मतलब जैसे कहते हैं गुड लुकिंग स्टफ वैसे वाला। और आपको यहाँ पर ट्रांसमिशन जो ऑटोमेटिक है उसका अच्छा खासा बड़ी साइज़ का लीवर मिल जाता है। नीचे की तरफ यहाँ पर रैप्ड आपके पास में हल्का सा लेदर। अब इसके ऊपर एक इलास्टिक लगा हुआ था, मैंने कहा इसको हटा दूँ नहीं तो आपको लगेगा रेड कलर की कोई लाइन होगी। इस तरफ जब आप देखते हो तो हरदम आप जब गियर डालेंगे तो आपको इसको प्रेस करके ही आगे पीछे करना होगा। Parking, reverse, neutral and drive यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, इसको आप मैनुअल में भी कन्वर्ट कर सकते हो। उसके साथ में यहाँ पर आपके पास में सेटिन क्रोम जो है उसका थोड़ा सदुपयोग और उसके साथ पियानो ब्लैक एलिमेंट का सदुपयोग। कोने पर यहाँ पर हमारे पास में स्पेस है जिसमें हम छोटा मोटा फ़ोन और बाकी चीज़ें रख सकते हैं। बहुत सारे लोग कहेंगे कि इसके अंदर वायरलेस फ़ोन चार्जर होता तो बहुत अच्छी बात है, मगर गाड़ी के अंदर फ़ोन वायरलेस में ढूंढ रहा था, जब भी मुझे यहाँ पर छुपा हुआ एक वायरलेस फ़ोन चार्जिंग पैड मिला। सो भाई लोगों, ये थोड़ा सा सरप्राइज़ है। अगर बहुत सारे लोग जो इस गाड़ी को पहली बार देखेंगे उनको ऐसे लगेगा कि इस गाड़ी में वायरलेस फ़ोन चार्जिंग नहीं है। मेरे को भी ऐसे लगा था, मगर यहाँ पर आपके पास में स्पेस है, ये देखो आप, और ये जो स्पेस है यहाँ पे आप अपना फ़ोन वायरलेसली चार्ज कर सकते हो। आजकल सारे फ़ोन वायरलेसली चार्ज होते हैं। मेरा एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है और उसके ऊपर बहुत बड़ा कवर है, मगर फिर भी मेरा फ़ोन आराम से यहाँ रखा जा रहा है। तो आप ये सोचो नॉर्मल सारे जितने भी फ़ोन होंगे वो आराम से आप यहाँ रख कर चार्ज कर सकते हो। ट्वेल्व वोल्ट का यहाँ पर आपको एक सॉकेट मिल जाता है, जिसके साथ में इस तरफ आपको एक यू एस बी पोर्ट ए मिल जाता है और इस तरफ यूएसबी पोर्ट सी मिल जाता है, और उसके साथ में ब्लू लिंक का यहाँ पे बटन। सेंटर में एसी वेंट है, उनका प्लेसमेंट बिल्कुल ढंग का है, क्योंकि यहाँ से ये जो हवा है ये पीछे भी जा सकती है और हमारी तरफ भी आ सकती है। बस इसको आप अपनी तरफ नहीं रख सकते, क्योंकि अगर आप अपनी तरफ रखोगे तो आपके हाथ थोड़े से ठंडे हो जाएंगे। अब इस तरफ सबसे पहले कुछ चीज़ें मैं भूल जाऊंगा, नहीं तो इसके ऊपर भी बात करेंगे, मगर इस तरफ पहले बात कर लेते हैं। इस तरफ मिलते हैं आपको लाइट के switches, so auto on off, fog lamp, सारे के सारे बटन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसके साथ में आपके इंडिकेटर्स भी है, और इसको ना ऑफ कर देते हैं। इस तरफ जब आप देखेंगे तो आपको वाइपर कंट्रोल्स मिल जाते हैं। वाइपर में आपको रेन सेंसिंग वाइपर नहीं मिलते, नॉर्मली मिल रहे होते हैं। अब इस तरफ जब आप देखोगे तो आपको स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाता है, पार्किंग सेंसर ऑफ करने का बटन मिल जाता है, ऑटो स्टार्ट एंड स्टॉप, और उसके साथ में हेडलाइट लेवलाइजर। सो बहुत सारी चीज़ें हैं। ट्रैक्शन कंट्रोल क्या काम करता है उसके बारे में थोड़ा सा अभी मैं आपको बता देता हूँ। सो ट्रैक्शन कंट्रोल का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। इन केस अगर आपकी गाड़ी ओवर चल रही है और कहीं पर भी ओवर एक्सेलरेट करते हो तो आपकी गाड़ी को ट्रैक्शन कंट्रोल बहुत ज़्यादा मतलब कंट्रोल में रखने की कोशिश करता है। सिर्फ मिट्टी में जाने पर इसका थोड़ा सा नुकसान है, बाकी हर जगह फ़ायदा ही फ़ायदा है। ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर भी सनशेड मिलता है, मगर उसके अंदर वैनिटी मिरर नहीं है, सिर्फ टिकट होल्डर मिल रहा होता है। अगेन ये वाला भी एक्सटेंड नहीं होता। सो पीछे की तरफ सनशेड देना ओवर अमेजिंग थिंग, मतलब सल्यूट टू किया। मगर ये जो छोटा सा काम है ना, अगर ये अच्छा होगा ना तो किया मेरे जैसों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब आपको अच्छी खासी साइज़ का यहाँ पर ओ आर वी एम मिल जाता है, ऑटो ओ आर वी एम है, कोई भी मैनुअल नहीं है। और एडास की कार के अंदर ऑटो I R V M मिलना एक बहुत ही बड़ा, जिसे कहते हैं ना, बहुत ही बड़ी बात होती है। अब मैं वापस लाइट ऑन कर देता हूँ। I thought आपको अच्छी तरह नहीं दिख रहा होगा, रिफ्लेक्शन दिख रहा होगा। कोने पे एस ओ एस का बटन, उसके साथ किया कनेक्ट का बटन, और साथ के अंदर मेंटेनेंस सर्विस अगर आपकी किया की चाहिए हो तो आप इस बटन को दबाकर भी बुला सकते हो। ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको अगेन दो रीडिंग लाइट मिलती है जो कि येलो कलर के अंदर है, और उसके साथ में एक यहाँ छोटा सा बटन। सेम टाइम अगर आपके पास में सिंगम वाले गॉगल हैं तो आप उन सनग्लास होल्डर में उनको आराम से रख सकते हो। और ऊपर की तरफ यहाँ मिलती है आपको एक सनरूफ। तो जैसे आप सिंगल प्रेस करते हो वैसे ही डिसेंट साइज की यहाँ से सनरूफ खुलती है। छोटे बच्चों के लिए पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा रहता है, मगर जब भी आप गाड़ी चलाएं तो प्लीज़ अपने बच्चों को बाहर खड़ा करके ना सुखाएं। This is not a good thing. यहाँ से इसको वापस बंद कर लेते हैं। पता नहीं कौन सी गाड़ी में क्या बटन दब गया जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है जैसे लड़ाई होने वाली है, वैसा सायरन बज रहा है। सो, यहाँ पर आपको अच्छी डिसेंट साइज़ की सनरूफ मिल रही होती है, जिसके साथ में मैनुअल आप सनशेड जो है इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और गाइज मैं sonet का इसलिए फ़ैन हूँ क्योंकि डेली रूटीन में चलाने में गाड़ी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और जिसे कहते हैं ना हर कहीं से जाने वाली गाड़ी है वैसी है। अब इस तरफ हमारे पास जो बटन है इनके ऊपर भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मिलता है हैजर्ड लाइट का स्विच। हैजर्ड लाइट के स्विच के नीचे की तरफ हम ना एक काम करते हैं, हल्की सी गाड़ी ऑन कर लेते हैं। तो जैसे हमने गाड़ी ऑन करी वैसे ही यहाँ पर आपको हैजर्ड लाइट का बटन मिलता है। उसके नीचे की तरफ आपको एक छोटा सा डिस्प्ले मिलता है जिसकी रोशनी डिसेंट है, मतलब बहुत अच्छी भी नहीं है तो बहुत बुरी भी नहीं है, अच्छी रोशनी है, डिसेंट रोशनी है। और ये जो लाइट है इसमें आपको पता चल जाएगा कि आपको कहाँ एयर थ्रो रखना है, कहाँ पर नहीं रखना है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। सर्कुलेशन ऑफ एयर अंदर चाहिए बाहर चाहिए, एसी ऑफ करना है या एसी ऑन करना है, उसके लिए फ्रंट और रियर डिफॉगर ऑन करने उसके लिए बटन है, फिजिकल बटन है, कोई टच स्क्रीन नहीं है, जो कि अच्छी चीज़ है। नीचे की तरफ यहाँ पर हमारे पास में चार बटन और मिलते हैं जो कि टॉगल वाले जैसे स्विच होते हैं वैसे वाले स्विच है। अब ये तो टॉगल नहीं होगा क्योंकि ऑटो ऑफ या ऑन ही है, उसके साथ में ये टॉगल स्विच है। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, ये जो आपके पास में ही जो गर्मी या सर्दी करना चाहो तो आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर सकते हो। और ब्लोअर की आवाज़ ना हो इसलिए हम इसको यहाँ से बंद कर देते हैं। एसी ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे बटन और उसके साथ में जो फ़ैन स्पीड है उसको कम या ज़्यादा करने के लिए आपको यहाँ पर बटन मिल जाता है। अगेन आपके पास प्रैक्टिकल बटन है जिनको आप काम में ले सकते हो। नीचे की तरफ जब आप यहाँ देखोगे तो आपके पास में कुछ और बटन है। फॉर एग्जाम्पल फ्रंट वाली जो सीट्स हैं वो है वेंटिलेटेड। तो जी हाँ, पीछे की तरफ वाली जो है वो वेंटिलेटेड नहीं है, आगे वाली सीट वेंटिलेटेड है। मैं इतनी देर से ढूंढ रहा था तो मैंने सोचा आप लोगों को जैसे ही वो बटन मिलेंगे वैसे उस चीज़ के बारे में बताएंगे। ब्रोशर में बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई हुई, मगर यहाँ पर आपको मिलता है वेंटिलेटेड बटन। तो जी हाँ, फ्रंट की जो दोनों रॉ है इन सीटों के अंदर GT line में आपको यहाँ पर मिलते हैं वेंटिलेटेड सीट, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी हो जाती है थोड़ी सी आसान। अब दोस्तों सीटों के वेंटिलेशन के बाद में कुछ और चीज़ों के बारे में बात करते हैं। सीटों में वेंटिलेशन होना अगेन एक बहुत अच्छी चीज़ है। उसके साथ में यहाँ पर मिलते हैं ड्राइव मोड्स। सो जब आप यहाँ देखोगे तो आपके पास ड्राइव मोड्स में इको, नॉर्मल एंड स्पोर्ट्स तीनों के तीनों आ रहे हैं। यहाँ से आप थोड़ा सा मैं इस रोशनी को बंद कर देता हूँ, वापस दिखाते हैं आपको। So eco, normal and sports, जैसे आप तीनों में चलते हो वैसे ही जो स्क्रीन है यहाँ वाली, इन स्क्रीन्स में भी थोड़े से बदलाव आ जाते हैं दिखने के अंदर। बाकी कोने पर आपको यहाँ दिख रहा होता है। अगर आप मुझे कमेंट करके बताओगे, मैं लाइट जलाता हूँ ताकि आप लोगों को वापस अच्छी तरीके से दिखूँ।
आ, अगर आप लोग चाहते हो कि मैं और डिटेल्ड वीडियो बनाऊं sonet के ऊपर, तो भाई लोगों प्लीज़ आप सपोर्ट करना, सब्सक्राइब भी करना और आप कमेंट करके बताना, तभी उसके ऊपर वीडियो बनाने में थोड़ा मज़ा आएगा। तो अब अगली चीज़ के ऊपर चलते हैं। यहाँ पर है ट्रैक्शन। अब जब आप देखते हो तो आपके पास में ट्रैक्शन कंट्रोल के भी बटन है, जिसमें स्नो, मड और सैंड है। अब इससे फ़ायदा क्या होता है कि ट्रैक्शन कंट्रोल अलग-अलग होने की वजह से बहुत सारी ऑड कंडीशंस में भी आपकी गाड़ी बाहर निकल जाती है। तो बहुत सारों के अंदर ना जितने बड़ी गाड़ियाँ हैं उनमें सारे फीचर्स मिलते हैं, मगर आपको इतनी क्यूट सी कार के अंदर भी सेम के सेम फीचर मिल जाते हैं। और उसके साथ में यहाँ पर मिलते हैं पार्किंग जो कैमरा है उसके लिए बटन, डेडिकेटेड कोने पे यहाँ बटन है। अब इसकी वजह से आप अपनी गाड़ी को यहाँ से 360 देख सकते हो और यहाँ रिवर्स देख सकते हो, जिसके साथ में रिवर्स कैमरा के लिए आपको गाइडिंग लाइंस है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी, मतलब आप यहाँ देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में आपको ये कैमरा मिलता है, जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। और टच स्क्रीन नहीं है, अभी कुछ होगा तो इन बटनों से हम उसके बारे में भी पढ़ लेंगे थोड़ा सा और, मगर उसके अलावा जो बाकी चीज़ें पहले उनके ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में जो स्विचेज़ हैं ये तो एक अपनी अलग चीज़ हो गई। ऊपर की तरफ यहाँ पर आपके पास में कोई टच स्क्रीन है जिससे कि आप इंफोटेनमेंट को एक्सेस कर सकते हो। 10.25 का एच डी स्क्रीन आपको ये मिल रही होती है और 10.25 की ड्राइवर इंफॉर्मेशन सिस्टम है ये मिल रहा होता है। इसके साथ में एक बहुत बड़ा फ्रेम, यहाँ से जब आप देखोगे तो अच्छा खासा बड़ी साइज़ का आपको फ्रेम मिलता है, और जिसे कहते हैं ना पियानो ब्लैक एलिमेंट, वैसे के अंदर कोने पर यहाँ पर बॉस की ब्रांडिंग। अब इसके अलावा चीज़ क्या है उसके लिए हमको लाइट ऑफ करनी पड़ेगी। गाड़ी के अंदर आपको थोड़ी सी एम्बियंट लाइट यहाँ पर मिल रही होती है, जिसकी वजह से कहा ना ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो जाती है। यहाँ हम क्या करते हैं, हम इस लाइट को ऑन करते हैं। सो यहाँ पर एम्बियंट लाइट है, नीचे की तरफ फुट मैट वाली जो जगह है यहाँ पर एम्बियंट लाइट नहीं है। जब आप इस तरफ देखते हो तो यहाँ पर भी आपको हल्की सी एम्बियंट लाइट है, मगर ये एम्बियंट लाइट काम तभी करती है जब दरवाज़ा बंद होता है। अब दोस्तों जब आप अंदर से देखते हो तो गाड़ी के अंदर आपको बिल्कुल गुड फील सा महसूस हो रहा होता है। आ, पहले एक काम कर लेते हैं, पहले जो रिवर्स वाला कैमरा है और बाकी 360 कैमरा उसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जब आप सबसे पहले इस कैमरा को देखते हो तो चारों तरफ की आपको प्रॉपर विजिबिलिटी मिलती है और उसके साथ में रिवर्स की गाइडिंग लाइंस देखने को मिलती है। जब आप यहाँ देखते हो तो आपको जो रिवर्स कैमरा है उसकी अगेन गाइडिंग लाइंस, कोने पर यहाँ पर टाइम, और इस तरफ आपके पास थोड़ा सा मेन्यू है, बैक जाने के लिए हो गया। इस तरफ जब आप जाते हो तो आपको कौन सा एंगल देखना है वो आप यहाँ से देख सकते हो, और जो भी एंगल आपको पसंद हो जिससे आप अपनी गाड़ी ज़्यादा तरीके से पार्क सक, कर सको उसके लिए आपके पास ऑप्शन है। अगर यहाँ पर टैप करने पर अगर स्क्रीन चेंज होती तो थोड़ी सी सॉफ्टवेयर में हम जैसों को और ज़्यादा फ़ायदा हो जाता। कोने पर यहाँ पर आपके पास में जिसे कहते हैं ना लुक वाइज, यहाँ पर ये वाला आपको मिल रहा होता है जिसके अंदर आप अपनी गाड़ी को स्लाइड करके चारों तरफ देख सकते हो। थोड़ा सा फैंसी है, इससे ज़्यादा ये वाली लाइंस जो है नॉर्मल वाली ये ज़्यादा कारगर होती है। एक मिनट रुको, ये ज़्यादा कारगर होती है गाड़ी को पार्क करने के लिए, पर this one is also good. कोने पर यहाँ पर आपके पास में सेटिंग का ऑप्शन है जिसके अंदर आपके पास में पार्किंग डिस्टेंस वार्निंग, Top view reference line, rear view reference line, इन सबको एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता है। सेम टाइम यहाँ से आप ब्राइटनेस, नाइट ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, इन सारी चीज़ों को अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो ताकि ज़िंदगी थोड़ी सी और ज़्यादा आसान हो जाए। अब यहाँ से हम आ जाते हैं वापस बाहर की तरफ। अब ये आपका टच स्क्रीन है, वही किया वाला और ह्युंडई वाला जो ए आई यू आई है, यूज़र इंटरफेस, वो आपको यहाँ पर मिल रहा होता है। जैसे आप यहाँ पर देखोगे वही आपके पास में इंटरफेस है जिसके अंदर जीपीएस और बाकी सारी चीज़ें मिल रही होती है। कोने पे स्लाइड कर सकते हो, बड़ा फ्लूडिक है, बिल्कुल परेशानी नहीं होती। कोने से आप प्रोफाइल सेट कर सकते हो, map, navigation, phone, phone projection, voice memo, climate control, valet mode, quiet mode, sound mode, lamp और उसके साथ में मीडिया और बाकी सेटिंग्स जो हैं वो यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हो। किया कनेक्ट, नोटिफिकेशन, मैनुअल, जो भी आपको देखना है आप यहाँ पर देख सकते हो। कुछ इस तरीके से आपको इस तरफ दिख रहा होता है। अगर आप बोलोगे तो इसके ऊपर, अगर आप बोलोगे अगेन तो हम इसके ऊपर भी डिटेल्ड वीडियो लेकर आएंगे, मगर ये सारी चीज़ें हम तभी करेंगे जब आप हमें कहोगे। जिसके अंदर यहाँ पर जो सेटिंग्स हैं इसके अंदर आपको vehicle navigation, sound, device connection, user profile, voice recognition, layout, display button, Kia connect general, ये जो भी सेटिंग्स हैं आप सारी देख सकते हो। क्योंकि बहुत सारे लोग अभी वो होंगे जो कि एडास के बहुत बड़े यूज़र नहीं होंगे, और अगर आपको भी एडास के सारे फीचर्स यूज़ करने हो, आप लोग कमेंट करोगे एक्स यू वी सेवन हंड्रेड पर सेवेंटी फाइव वीडियो बनाए थे, इस पर सौ बना सकता हूँ मैं, मगर कमेंट तो करो, सपोर्ट तो करो। जब आप सपोर्ट करोगे तभी तो वो कंटेंट बनाने का मज़ा आएगा। तो अब चलते हैं इस वाली स्क्रीन के ऊपर और इस स्क्रीन के लिए लाइट कर देते हैं ऑफ। अब जैसे आप इस तरफ देखते हो वैसे आपके पास में यहाँ पर आ गई करंट ट्रिप। मैं एक काम करता हूँ, मैं ये वाली जो लाइट है इसको हटा देता हूँ ताकि मेरे कैमरे को थोड़ा सा अंदर कर सके, ताकि आप लोगों को थोड़ा और अच्छी तरीके से दिख सके। यही तो फ़ायदा है हमारा। सो, सबसे पहले एक तो ये जो स्क्रीन है इसके अंदर 220 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड यहाँ दिख रही होती है। इस वक्त हैंड ब्रेक लगा हुआ है, साथ के अंदर kilometre per litre, average economy बाकी इधर की तरफ दिख रही होती है। इस तरफ जब आप देखते हो तो आपके पास में कुछ और ज्ञान की बातें हैं। फॉर एग्जांपल शिप मोड के अंदर है आपकी गाड़ी, आरपीएम मीटर में कन्वर्ट हो गया। कोने पर यहाँ पर जो मेन्यू है इसको हम दबा सकते हैं। सो जैसे इस मेन्यू में हम गए वैसे ही कंपास आ गया, कंपास के बाद टायर प्रेशर मॉनिटरिंग आ गया। मॉनिटरिंग के अलावा अभी ये जो है ये एडास का आपका बेसिक सिस्टम हो गया जिसके अंदर आपकी गाड़ी चल रही होगी तो आपको पता चल जाएगा कि होता है ना कौन कौन सी चीज़ कहाँ है, यूरिया लेवल, तो पीछे के अंदर इसमें डीएफ डलता है तो इसलिए यूरिया लेवल भी आपको दिख रहा होगा। और उसके बाद में जैसे आप इधर की तरफ चलोगे, current trip, present trip, auto start and stop, last time कब रिफ्यूल करा, और वो जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इसके अंदर जब आप एडास वाले में आते हो तो एडास में आपको बहुत सारे फंक्शंस जो मिलते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हो। For example parking safety, driver safety, driver attention warning, ये जितनी भी चीज़ें हैं आप इनको यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ जब आप प्रेस करते हो तो वो यहाँ पर आ रहा होता है जिसके अंदर आपको जो भी चीज़ें देखनी है वो आप यहाँ से देख सकते हो, कौन सी चीज़ आपको कैसे सेट करनी है। मगर ये थोड़ा सा ना बड़ा वीडियो है, अगर इसके ऊपर बात करनी है तो उसके लिए हमको थोड़ा सा और समय चाहिए होगा।
जो कि हम कभी और देंगे किसी और कंटेंट में, पर उससे पहले कमेंट करो। तो अब चलते हैं बाहर की तरफ और दिखाते हैं इंजन बे, और फिर हम आपको बताते हैं कि इंजन ऑप्शंस कौन-कौन से हैं इस गाड़ी के अंदर, किस कीमत से शुरू होकर किस कीमत पे ख़त्म हो रही है। उसके लिए भी हम पूछेंगे कि क्या अभी कंपनी ने इसकी प्राइस अनाउंसमेंट करी है, तो हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आइए बाहर चलते हैं और इंजन बे दिखाते हैं सबसे पहले और लाइट की रोशनी दिखाते हैं। सो दोस्तों, अब बात करते हैं इंजन और इंजन बे की। सबसे पहले हमारे सामने जो इंजन है ये सी आर डी इंजन है, मतलब डीजल इंजन है। कुल मिला के आपको sonet में दो ऑप्शन मिलते हैं, पेट्रोल और डीजल का। अब इसके अंदर आपको सबसे पहले जो इंजन मिलता है जो कि हमारे सामने की तरफ है, ये है 1.5 लीटर का C R D V G T engine. ये जो इंजन है 1500 सीसी का इंजन है और ये 95 सॉरी 85 किलोवाट पावर जनरेट करता है और 250 एन एम टॉर्क जनरेट करता है। अगर आप ये इंजन नहीं लेते और पेट्रोल इंजन लेते हो तो पेट्रोल इंजन में आपके पास दो ऑप्शन है। पहला जो पेट्रोल इंजन है वो 1.2 लीटर का स्मार्ट स्ट्रीम इंजन आता है, जो कि 1.2 लीटर है, मतलब 1200 सीसी का इंजन है। वो प्रोड्यूस करता है 61 किलोवाट पावर और 115 एन एम टॉर्क। अब जो दूसरा इंजन है जो कि पावरफुल है, जो कि एक्स लाइन में आ रहा होगा, जो कि जिसको भगाने का शौक है, जिसमें टर्बो आ रहा होगा, वो जो इंजन है वो है 1000 सीसी का, जो कि प्रोड्यूस करता है 88 किलोवाट पावर, मतलब पूरी sonet सीरीज में सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन, और उसके साथ में 172 एन एम टॉर्क। अब इसके अंदर जो आपका बेस इंजन है पेट्रोल वाला, स्मार्ट स्ट्रीम 1.2 लीटर वाला, उसमें आपको सिर्फ एक ऑप्शन मिलेगा जो कि है 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, इसके अलावा दूसरा कुछ भी नहीं मिलेगा। मगर उसकी जगह अगर आप पावरफुल पेट्रोल इंजन लेते हो जो कि टर्बो वाला है, स्मार्ट स्ट्रीम 1 लीटर का जी डी आई इंजन, तो उसके अंदर आपको मिलता है 6 स्पीड I am T का भी ऑप्शन और 6 स्पीड डी सी टी का भी ऑप्शन, मतलब दोनों ऑटोमेटिक रहेंगे पर आपको I am T और डी सी टी दोनों मिलेंगे। अगर आप डीजल लेते हो तो डीजल में तो भाई साहब बोनस ही बोनस। डीजल के अंदर आपको 6 स्पीड मैनुअल भी मिलेगा, आपको इसके अंदर 6 स्पीड I am T भी मिलेगा और उसके साथ में 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी मिलेगा। तो अगर आपको अपने हिसाब से प्ले करना है तो भाई लोगों, this is the best time to buy a diesel engine in this kind of a car, जो कि माइलेज भी देगी और परफॉर्मेंस भी देगी। तो अब तो ये तो रही यहाँ की बातें। अब बात करते हैं कुछ और। 45 लीटर के टैंक के साथ में और 5 सीट्स के साथ में ये जो गाड़ी है, इसकी सबसे पहले फ्रंट की जो डीआरएल है वो कुछ इस तरीके से दिखती है और फ्रंट लाइट्स है उसकी रोशनी कुछ इस प्रकार से। कमेंट करके मुझे बताना कि ये रोशनी आपको कैसी लगी। नीचे की तरफ एक्स्ट्रा आपको जो लाइट्स है, पार्किंग लाइट्स, खूबसूरत लाइट्स, दूर से विजिबिलिटी वाले लाइट्स, कुछ भी कह सकते हो। डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा एक खूबसूरत लग रही होती है। अब बात करते हैं कुछ और, जो कि है ऑल ओवर साइज़ की। तो अगर आप व्हील बेस की बात करो तो 2500 mm आपको ऑल ओवर व्हील बेस मिलता है। अगर ऑल ओवर लेंथ की बात करूँ तो सब 4 मीटर है, 4 मीटर से बाहर नहीं जाती। 3995 mm आपको गाड़ी की ऑल ओवर लेंथ मिल रही होती है। अगर मैं विड्थ की बात करूं, मतलब चौड़ाई की बात करूं, तो आपको 1790 mm ऑल ओवर विड्थ मिलती है। और अगर मैं हाइट की बात करूं तो आपको 1642 mm ऑल ओवर इसकी हाइट मिल रही होती है। अब कौन-कौन से वेरिएंट में अवेलेबल है, क्या-क्या उसकी कॉस्ट है, इसका तो देखो हमको अभी थोड़ी देर में जो टीम है उनसे बात करेंगे। मगर प्राइस जो है, प्राइस ऐसी चीज़ है जो भाई लोगों चेंज हो रही होती है और प्राइस के ऊपर बात करना थोड़ा सा ऑड हो जाता है। वो इसलिए हो जाता है क्योंकि हर बार प्राइस चेंज है, कौन से वेरिएंट की आपकी स्टेट में क्या प्राइस लग रही है वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। तो इसके लिए आप क्या करना, आप सीधे के सीधे आपके नियरेस्ट जो किया का आउटलेट है वहाँ चले जाना। अगर आप Jaipur में रहते हो तो आप Roshan Kia आना, यहाँ पर बोलना कि Jojo Wheelie का आपने व्लॉग देखा है, they will give you a good offers और प्रॉपर आपको डेडिकेटेड होकर वो समझाएंगे कि आपको कौन सा वेरिएंट लेना चाहिए। तो ये तो रही यहाँ की बातें। अब वीडियो को एंड करते हैं। I hope video आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो क्या करना है, करना कुछ नहीं है, सबसे पहले कलर्स के बारे में बात करनी है, वो रह रहा है, अभी भी रह रहा है। तो कुल मिला के इस गाड़ी के अंदर आपको दो डुअल टोन मिल रहे होते हैं। अब मैं इधर देखकर बता देता हूँ कौन कौन से डुअल टोन है। सो आपको इसके अंदर मिलता है रेड जो हमारे सामने की तरफ खड़ा है, ब्लैक एंड रेड का कॉम्बिनेशन मिलता है, और दूसरा व्हाइट एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिलता है। तो दो कलर आपको मिलते हैं। ये जो हमारे सामने ये ब्लैक एंड रेड है, इसके साथ में आपको ऑलिव कलर जो कि अभी बिल्कुल ब्रांड न्यू कलर आया है वो मिलता है। कुल मिला के 8 मोनोटॉन्स मिलते हैं। पर्ल वाइट मिलता है, मतलब ग्लेशियर वाइट पर्ल मिलता है। उसके अलावा स्पार्कलिंग सिल्वर मिलता है, ग्रे कलर मिलता है, ब्लैक मिलता है, रेड मिलता है, ब्लू मिलता है और एक क्लियर वाइट मिलता है। तो अब वीडियो को एंड करते हैं। I hope video आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, that is free of cost. और साथ के अंदर कमेंट करके हमें बताते जाएं, हम उसी हिसाब से कंटेंट बनाते जाएंगे। अभी एक मिनट रुकना, एंड नहीं कर रहा हूँ मैं, पीछे की टेल लैंप पे उसकी रोशनी भी तो दिखानी है। सो इसीलिए हमारे वीडियो लंबे होते हैं मगर डिटेल्ड होते हैं। तो आओ किसी की हेल्प लेते हैं और टेल लैंप भी तो जला के दिखानी है आप लोगों को कि उसकी रोशनी कैसी है। सो दोस्तों भैया की हेल्प ली हमने और पीछे की जो टेल लैंप है उसकी रोशनी दिखाते हैं। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप जो है अच्छी खासी ब्राइट है। नीचे की तरफ कनेक्टिंग टेल लैंप पूरी की पूरी सिंगल पीस में दिख रही होती है, एलईडी के अंदर है, बहुत खूबसूरत है। कोने पर यहाँ पर भी ये पूरा का पूरा पीस दिखने को मिलता है और यहाँ पर हमारे पास में आता है जो इंडिकेटर है वो। अब मैं एक काम और करता हूँ भैया, थैंक यू सो मच, आप इंडिकेटर और जला दो।
सो अच्छी खासी ब्राइटनेस में आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं। अब करते हैं वीडियो को एंड। जब हमने पूछा कि प्राइस का क्या सीन है तो आई गेट टू नो कि कल प्राइस रिवील होगी। सो आज के दिन के लिए हम वेट करेंगे और अगला जो भी कंटेंट बनाएंगे जब हम इस गाड़ी को चलाएंगे तो वील ट्राई कि हम उसके ऊपर डिटेल्ड एक्सपीरियंस आपको दे पाएँ। कोने पर यहाँ पर हमारे जो ओ आर वी एम है उस पर इंटीग्रेटेड इंडिकेटर जो है इसका भी थ्रो देख लो और फ्रंट की जो लाइट्स है उसका भी थ्रो देख लो। अब वीडियो को एंड करते हैं। स्टे हैप्पी स्टे हेल्दी, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में। तब तक चैनल सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और रोशन मोटर जो है किया का आउटलेट, वहां पर जाओ, गाड़ी का एक्सपीरियंस लो। बार बार बोल रहा हूं, अब तो जाके गाड़ी देख कर आओ, चला कर आओ। तब तक बाय बाय।